हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव।
है सतरंगी रंग बिरंगा देख लिखा कर स्वाद देश का, है सतरंगी रंग बिरंगा देख लिखा कर स्वाद देश का। indian desi tadka, यह indian desi tadka, indian desi tadka, यह indian desi tadka.
Indian Desi Tadka.
Guys, welcome back to Indian Desi Tadka. This is Ravi Sharma, आपके अपने YouTube के पंडित जी। बोले तो पुष्कर की रामलीला वाले, हनुमान जी का पात्र करने वाले आए हैं। इस वक्त लंका में खड़े हैं। लंका बोले तो बनारस की, काशी की, वाराणसी का एक एरिया है जिसका नाम है लंका। तो अब लंका में विध्वंस करने या मज़े लेने पंडित जी आए पहलवान जी के यहाँ पर लस्सी पीने के लिए। पहलवान जी की लस्सी काफ़ी फेमस है और एक नहीं, दो नहीं, तीन तीन पहलवान जी की लस्सियों की दुकानें हैं। तो एक pahalwan lassi पर हम लस्सी लगाते हैं और आपको बताते हैं और इनसे बात करते हैं इनकी लस्सी के बारे में। आइए चलते हैं। This is again I am telling you, Google location आपको मैं नीचे दूंगा ही, फिर भी बता देता हूँ। ये है लंका बनारस में, काशी में, वाराणसी में, जहाँ के एरिया का नाम है संत गुरु रविदास द्वार के एकदम सामने है ये तीनों दुकानें।
नमस्कार सर, आपका पहलवान लस्सी पे हार्दिक अभिनंदन है।
पहलवान जी नमस्कार,
हर हर महादेव।
हर हर महादेव। यस ओ है ना मजा।
हाँ बोलिए भैया, आइए। सर नमस्कार, आपका pahalwan lassi पे स्वागत है और हम सभी जन आपका हार्दिक अभिनंदन भी करते हैं। हर हर महादेव से आपका अभिनंदन करते हैं। बोले सर आपकी क्या सेवा करें?
सर पहलवान जी, आपकी लस्सी के बारे में काफ़ी सुना है, थोड़ा बताइए आपकी लस्सी के बारे में और कब से आप यहाँ लस्सी वगैरह बना रहे हैं, बेच रहे हैं?
जी हमारी दुकान तो सर 1950 से है और हमारी आज चौथी पीढ़ी अब दुकान पे आ रही है।
ओके,
प्रदेश और देश और कई प्रांतों से भी आके यहाँ पे लस्सी लोग पीते हैं और जो BHU से रिलेटेड हुआ है वो तो ज़रूर यहाँ का सेवा लिया हुआ है, चाहे वो कहीं भी हो।
और हमारे तरफ से विभिन्न प्रकार की लस्सियाँ इस वक्त है हमारे पास।
सर सबसे बड़ी एक खास बात आपकी लस्सी की जो मुझे यहाँ दिख रही है, यूजुअली जब हम लस्सी पीने जाते हैं, दुकान फेमस हो जाती है तो वहाँ पर मशीन आ जाती है लस्सी बनाने के लिए, पर आपकी जो अच्छी बात मुझे लगी वो ये है, आप हाथ से लस्सी बना रहे हैं और फिर अपने ग्राहकों को पिला रहे हैं।
जी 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 जी। हमारा जो पैटर्न लस्सी बनाने का वो परंपरागत है और शुरू से ही हमारे मतलब दादी सास के ज़माने से ही लस्सी जैसे बनती थी, हम आज भी लस्सी वैसे ही बनाते हैं।
जी क्या बात है। और लस्सी कितनी प्रकार की लस्सियाँ बनाते हैं आप?
हम आज लस्सी एक रेगुलर है जो रबड़ी और मलाई वाली है, और आज आप देख रहे हैं कि काफ़ी लोग शुगर से मतलब चीनी से कट रहे हैं, तो उनके लिए हमने शुगर फ्री लस्सी बनाने शुरू कर दी है।
ओके, अरे वाह,
और एक विशेष मसाले वाली लस्सी हमारे यहाँ बनती है जो काफ़ी लोकप्रिय हुई है।
ओके,
और ऐसे फ्रूट लस्सी है, चॉकलेट लस्सी है, स्ट्रॉबेरी लस्सी है।
क्या बात। तो पंडित जी को कौन सी लस्सी पिलाने वाले हैं आप?
हम आपको रेगुलर लस्सी पिलाते हैं जो हमारी सबसे फेमस लस्सी है।
ठीक है सर, चलिए बनाइए।
जय बजरंगबली।
जय बजरंगबली। दोस्तों पंडित जी तो लस्सी पी रहे हैं, उसके बाद उसके साथ ही मैं आपको बात कराता हूँ। यहाँ पर मुझे लग रहा है आप क्या पी रही है?
बीएचयू की स्टूडेंट हूँ।
बीएचयू की। अरे क्या बात, बीएचयू की स्टूडेंट्स हैं। और बताइए आपको यहाँ का malaiyo कैसा लगा है,
एक्चुअली इसको मैं फर्स्ट टाइम खा रही हूँ, इसके पहले मैं ये मतलब नहीं खाई हूँ। एंड कोलकाता में भी ऑब्वियसली मुझे नहीं मिला है, यहाँ पे फर्स्ट टाइम मिल रहा है, तो टेस्टी है, दिखने में भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो एक्चुअली दिखने में अच्छा लगा तो हम लोग आ गए कि चलो ट्राई करते हैं। एंड बजट भी सही है कंपैरेटिवली, एंड प्रोडक्ट भी 20 रुपीज़ की सही है बजट एंड प्रोडक्ट भी अच्छा है।
कितने का है ये? Very good, very good.
Thank you.
सो दोस्तों पंडित जी के हाथ में आ चुकी है फुल पावर और फुल साइज वाला कुल्हड़ और उसमें लस्सी। देखिए लस्सी में जो रबड़ी भी डली हुई है, बादाम भी डला हुआ है और केसर का झोल भी डला हुआ है। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम तड़का लगाते हैं लस्सी का, क्योंकि भैया ये लस्सी है पहलवान जी की, तो आइटम भी पहलवानी ही होगा। क्या बात है, फर्स्ट सिप जाते ही, और इनफैक्ट जैसा लस्सी होती है ना, लस्सी पीनी होती है, बट ये लस्सी आपको खानी पड़ेगी।
ये बनते कैसे है?
This is पहलवानी स्टाइल वाली लस्सी भैया, लंका में, बनारस में, वाराणसी में पहलवान जी की शानदार लस्सी। क्या बात है, इलायची, केसर, रबड़ी, हर आइटम एक साथ में जाता।
पिस्ता, पिस्ता, पिस्ता भी है।
हाँ पिस्ता भी है भैया, ये जो ग्रीन कलर का दिख रहा है, this is पिस्ता।
I would say ये है pahalwan lassi. तो दोस्तों देखा,
तवल के केसर,
हाँ हाँ,
पंडित जी ने
पिस्ता बादाम जो
सब हेल्दी है खाने।
पहलवान जी की लस्सी कंप्लीट कर ली है।
जाड़े के दिनों में काफ़ी हीटिंग करता है, केसर भी हीटिंग करता है और नेत्र ज्योति के लिए काफ़ी फायदेमंद है।
Though it was challenging but स्वाद बेमिसाल।
इसलिए डॉक्टर सलाह देता है कि आप नंगे पैर घास।
और लस्सी पी नहीं रहा हूँ, लस्सी अभी तक भी खा रहा हूँ, देख लो। इसका प्राइस था 40 रुपये, रियली वर्थ it, बहुत ही प्यारी। अगर आप बनारस आ रहे हैं यहाँ आए और ये लस्सी उड़े, और साथ ही यहाँ पर malaiyo भी मिलता है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और पंडित जी के चैनल indian desi tadka पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा।
हर हर महादेव बोलिएगा।
हर हर महादेव।
<laughs>